Hi friends, I S technical में आपका फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोनपे का QR Code फ्री में अपने घर बैठे कैसे मंगा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर लें और bell icon को दबा लें ताकि अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले आप लोग के पास पहुंचे। मैं इस चैनल पर आपसे जुड़ी टेक्निकल वीडियो लाता रहता हूं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पे देख सकते हैं जो आपको दिख रहा है ये मेरे मोबाइल का डिस्प्ले है। तो मैं सबसे पहले फ़ोनपे पे जाऊंगा, फ़ोनपे बिजनेस पे, तो आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोनपे बिजनेस लिखा हुआ है, यही वो ऐप है। वहाँ से आप मंगा सकते हैं अपने फ़ोनपे का स्टिकर जो QR Code है वो फ्री में अपने घर बैठे मंगा सकते हैं। अगर आपके पास ये ऐप नहीं है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड करके और इंस्टॉल करके वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं फ़ोनपे बिजनेस पे क्लिक करूँगा। तो क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ऐसा खुलेगा और खुलने के बाद ऐसा डिस्प्ले आपके सामने आ जाएगा, जो आपके सामने दिख रहा है वैसा डिस्प्ले आपके सामने आ जाएगा। तो फ्रेंड्स पहले बता दूं कि अगर आप जब फ़ोनपे बिजनेस इंस्टॉल करेंगे तो वहाँ पे आपके फ़ोनपे का मोबाइल नंबर मांगेगा और वहाँ पे दाबने के बाद वहाँ पे मोबाइल नंबर लिखने के बाद जब क्लिक कीजिएगा तो ओटीपी आएगा, ओटीपी दाब देना है। ओटीपी डालने के बाद वेरिफिकेशन होने के बाद ऐसा डिस्प्ले आपके सामने आ जाएगा। ऐसा डिस्प्ले सामने आएगा। उसके बाद देखिएगा सबसे ऊपर आपका नाम दिखाएगा, जो आपके फ़ोनपे पे होगा वो नाम दिखाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बगल में आपके प्रोफाइल का डीपी दिखाएगा, यहाँ पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आपको फ्री में अपने घर बैठे मंगा सकते हैं आपके QR Code, जो आप देखते होंगे किसी शॉप पे रखा रहता है या किसी कहीं जगह पे रखा रहता है, जो आप शॉपिंग करने जाते हैं या कुछ ख़रीदने जाते हैं तो वहाँ पे वो QR Code रखा रहता है। अगर आप शॉपर हैं, मतलब आपका कोई दुकान है, तो आप भी इसे फ्री में अपने घर बैठे मंगा सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद ऐसा डिस्प्ले आपके सामने आएगा। उसके बाद आपको देखना है मैनेज QR कोड्स कहाँ पे लिखा हुआ है, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। मेरे मोबाइल में यहाँ पे मैनेज QR Code लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऐसा डिस्प्ले आपके सामने आएगा। तो ऐसा डिस्प्ले आएगा तो देख सकते हैं मैं दो QR Code मंगाया हूँ जो अभी आने वाला है, और एक QR Code मैं मंगा चुका हूँ जो मेरे घर पे आ चुका है, मुझे रिसीव हो चुका है। दो दो और QR Code मैं मंगा रहा हूँ जो यहाँ पे देख सकते हैं वेटिंग लिस्ट में है। तो यहाँ पे इसका टर्म एंड कंडीशन बता दूँ कैसे होगा। जब आप यहाँ पे देखिएगा, जब आप ऑर्डर कर दीजिएगा तो वहाँ पे सक्सेसफुली ऑर्डर हो जाएगा। उसके बाद 24 घंटा या उससे कम समय में आपके पास कॉल आता है वेरिफिकेशन के लिए कि आप जो एड्रेस डाले हैं फ़ोनपे पे वहाँ पे आपको रिसीव करना है या कोई और चेंज करना है एड्रेस वहाँ पे मंगाना है, या नहीं भी आ सकता है फ्रेंड्स, या कॉल नहीं भी आ सकता है, उससे आपको टेंशन नहीं लेना है। कॉल आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, लेकिन जब वो क्यूआर कोड आ जाएगा तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर कॉल आएगा कि आपका यहाँ पे जो एड्रेस दिए होंगे वहाँ पे आपका आ चुका है, यहाँ से यहाँ से आप आके अपना रिसीव कर लीजिए। तो ये है टर्म एंड कंडीशन उसका। अब मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है। देख सकते हैं लिखा हुआ है रिक्वेस्ट मोर क्यूआर कोड्स, यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ऐसा डिस्प्ले आपके सामने खुल जाएगा जो आपके सामने दिख रहा है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पे आपके स्टोर का नाम लिखा होगा, जो आप नाम दिए होंगे फ़ोनपे में, फ़ोनपे बिजनेस बनाए होंगे जब, तो वहाँ पे जो आपका नाम होगा नाम दिखा देगा। और वहाँ उसके बाद आपको नीचे लिखा हुआ है फ़ोन नंबर, यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर डालना है, वो फ़ोन नंबर जो आपके मोबाइल में रजिस्टर्ड है, या वो डाल सकते हैं जब आपके पास क्यूआर कोड आए, क्यूआर कोड का स्टिकर आए, वहाँ पे आपको डालना है जो आपके पास कॉल आ सके, वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे उसके नीचे लिखा हुआ है सर्च एरिया, मतलब आप किस एरिया में रहते हैं, कहाँ पे आपको मंगाना है, डिलीवरी एड्रेस यहाँ पे मतलब बोल रहा है यहाँ पे लिखने के लिए। तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है अपना एरिया, मतलब जहाँ पे आप रहते हैं। तो मैं अपना एरिया, अपना एड्रेस यहाँ पे फिल कर लूँगा। यहाँ पे अपना एड्रेस फिल करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है दो तीन मेरा घर के आसपास का, मतलब मेरे लोकेशन का आसपास का दो तीन जगह यहाँ पे शो कर रहा है। तो मैं अपने करीबी लोकेशन में यहाँ पे डाल दूँगा। यहाँ पे जैसे ही डालूँगा तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिएगा यहाँ पे ये पूरा अपने से फिल कर चुका है। सिर्फ अब आपको बिल्डिंग नेम लिखना है। अगर आपका बिल्डिंग नेम है तो लिख सकते हैं, या कोई नंबर आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आपका बिल्डिंग नेम नहीं है या नंबर नहीं है तो यहाँ पे आप नाम डाल सकते हैं कुछ भी। तो यहाँ पे मैं नाम डाल देता हूँ राज मंजिल, राज मंजिल करके मैं नाम डाल दूँगा यहाँ पे। यहाँ पे डालने के बाद ये आपका पूरा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अब आपको सिर्फ यहाँ पे जो दिख रहा है राइट साइड में नीचे की तरफ रिक्वेस्ट, आपको रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स देख सकते हैं या ऐसा डिस्प्ले आपके सामने आएगा और यहाँ पे पूछेगा, यहाँ पे लिखा हुआ है are you sure you want to request a Q R. अगर आप मंगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक कर देना है ओके पे। ओके पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है कि तीस दिन के अंदर आपके दिए हुए एड्रेस पे ये पहुंच जाएगा और आपके पास उस दिन कॉल आएगा। आपको इस बात पे ध्यान देना है कि आपके पास 24 घंटा के अंदर एक कॉल वेरिफिकेशन के लिए आ सकता है या नहीं भी आ सकता है। अगर आ जाता है तो आपसे पूछा जाएगा कि क्या ये फ़ोनपे का स्टिकर जो आप ऑर्डर किए हैं मंगाना चाहते हैं, अगर मंगाना चाहते हैं तो क्या ये एड्रेस सही है जहाँ पे मंगाना चाहते हैं या आप एड्रेस ये चेंज करना चाहते हैं, तो आपको जो अच्छा लगे वो बोल सकते हैं। अगर मंगाना है तो येस बोल देंगे, उसके बाद वेरिफिकेशन आपका हो जाएगा। अगर कॉल नहीं आता है फ्रेंड्स तो आपको उससे दिक्कत नहीं है, नहीं भी आता है कभी-कभी कॉल, और लेकिन आपका स्टिकर आ जाता है। स्टिकर जब आता है, ये क्यूआर कोड का स्टिकर जब आप आपके पास आएगा उस समय आपके पास ज़रूर कॉल आएगा कि यहाँ पे आ चुका है, आप यहाँ से आके रिसीव कर लीजिए। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो कि क्यूआर कोड कैसे मंगाएँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर आप लोग को कोई दिक्कत लगे तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।